Hello everyone, welcome to Jadoun Indian Kitchen. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ Instant gulab jamun recipe, वो भी बिना क्रैक के परफेक्ट gulab jamun हम कैसे बनाएंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए हम दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने gulab jamun बनाने के लिए ये गोल्डी gulab jamun का प्रीमिक्स लिया है। ये 400 ग्राम का प्रीमिक्स है। इससे हम gulab jamun बनाएंगे। उसके लिए हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे। मैंने यहाँ एक बड़ा बाउल लिया है। इसमें हम एक बाउल प्रीमिक्स डालेंगे। मैं आपको आधे प्रीमिक्स से बनाना बता रही हूँ। मैं दो बार में gulab jamun बनाऊंगी। मैं सभी प्रीमिक्स के gulab jamun बनाऊंगी, पर मैं आपको आधे प्रीमिक्स से बनाना बता रही हूँ। हम यहाँ एक बाउल प्रीमिक्स में आधा बाउल दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैंने यहाँ दूध लिया है, आप चाहें तो यहाँ पानी का यूज़ भी कर सकते हैं। हमने इसमें सारा दूध डाल दिया है। अभी आपको ये पतला लग रहा है डो, पर ये बिल्कुल परफेक्ट डो है। अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमने गैस ऑन करके एक कढ़ाई रख दी है। अब हम इसमें दो बाउल चीनी डालेंगे। दो बाउल चीनी में हम एक बाउल पानी डालकर चीनी को पानी में घुलने तक मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे। चीनी हमारी पानी में अच्छे से घुल गई है। अब हम इसमें फ्लेवर के लिए एक चम्मच इलायची पाउडर, साथ ही सात से आठ केसर के धागे डालकर मिक्स कर देते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना आप इसे स्किप कर दे सकते हैं। चाशनी हमारी बनकर के तैयार है। हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। हमें gulab jamun के लिए हल्की चिपचिपी ही चाशनी चाहिए, हमें कोई तार की चाशनी नहीं चाहिए। और चाशनी को ढक कर रख देते हैं, जिससे कि हमारी चाशनी हल्की गर्म बनी रहे। अब हम प्रीमिक्स को देख लेते हैं। प्रीमिक्स भी हमारा सेट हो गया है। अब हम हाथों को थोड़ा सा घी लगा करके इस तरह से चिकना करेंगे और इसमें से थोड़ा सा बैटर लेंगे। इस तरह से क्रैक फ्री गोली बना करके तैयार करेंगे। देखिए कितने आसान तरीके से हमारी क्रैक फ्री गोली बन गई है। इसी तरह से हम सभी बॉल्स बना लेते हैं। हमने सभी बॉल्स को बनाकर रख लिया है। हमें बॉल्स बनाकर इनको ज़्यादा देर खुला नहीं रखना है। या तो आप इसे एक कपड़े से ढक दें या आप साथ की साथ बनाएं। बाकी प्रीमिक्स को हमने ढक दिया है। इसकी हम बॉल्स बाद में बनाएंगे। चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए हमने गैस ऑन करके पहले ही घी गरम करने रख दिया है। घी हमारा गर्म है या नहीं, उसके लिए हम एक बॉल्स डालकर चेक कर लेते हैं। देखिए बॉल्स हमारी फूल कर ऊपर आ गई है। घी हमारा परफेक्ट गर्म है।
इसी तरह से हम सभी बॉल्स को डाल देते हैं इसमें और एक करछी से घी के चारों तरफ इस तरह से करछी को घुमाएंगे और इस तरह से हम gulab jamun को लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। गोल्ड और इन्हें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। छः से सात मिनट का समय लगा है। बॉल्स हमारे अच्छे से फ्राई हो गई हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, एक भी क्रैक नहीं आया है। इन्हें निकाल कर हम हल्की गर्म चाशनी में डाल देते हैं और बाकी बचे हुए प्रीमिक्स की भी हमने बॉल बना करके तैयार कर ली थी, उन्हें भी इसी तरह से फ्राई करेंगे और उन्हें भी चाशनी में डाल देंगे। ये देखिए हमने सभी gulab jamun बनाकर तैयार कर लिए हैं। देखिए काफ़ी हद तक तो ये फूल गए हैं। अभी हम इन्हें आधे घंटे के लिए और रख देंगे। हमने ये सभी प्रीमिक्स के gulab jamun बनाए थे। सत्तर से अस्सी gulab jamun आराम से इसमें हमारे बन गए हैं। आधे घंटे के बाद हम चेक करेंगे। आधे घंटे के बाद मैं देख रही हूँ, देखिए gulab jamun हमारे कितने अच्छे से फूल गए हैं। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए एक भी क्रैक नहीं आया है, बिल्कुल क्रैक फ्री हमारे gulab jamun बने हैं। मैं आपको एक अंदर से तोड़कर भी दिखा देती हूँ। देखिए काट कर मैं आपको दिखा रही हूँ कितने सॉफ्ट और जूसी हमारे gulab jamun बने हैं। इन्हें आप घर पर कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बर्थडे पार्टी हो या आपके यहाँ या कोई फेस्टिवल हो, आप इन्हें आराम से बना सकते हैं। बस थोड़ा सा ध्यान देना होता है। प्रीमिक्स को किसी भी बर्तन या कप से मेज़र कर लें। अगर आप एक कप प्रीमिक्स ले रहे हैं तो आप उसमें आधा कप पानी या दूध का इस्तेमाल करें और एकदम सॉफ्ट डो लगा करके तैयार करें और सभी बॉल्स को इसी कपड़े से ढक लें, इन्हें ज़्यादा देर खुला नहीं रखें और लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई करें। देखिए कितना आसान है इन्हें बनाना, एक बार आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और भी इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Jadoun Indian Kitchen को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लें जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thanks for watching, bye bye guys.